तो आज हम आपको कुछ ऐसे सीमर के बारे में बताने जा रहे हैं यदि आप अपने फेस पे इसका इस्तेमाल करती है रात में सोने से पहले तो आपके फेस से जो भी दाग धबे चाहिया है वो बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे यदि आपके आखों के नीचे काले घेरे है आपके फेस पे कोई भी समस्या है प्राबलम है तो उससे आपको बहुत ही जल्दी छूटकारा मिल जाएगा तो फ्रेंट्स आप इसे अपने घर पर बड़े ही आसानी से बनाकर अपने फेस पे इस्तिमाल कर सकते हैं इससे आपके फेस पे चमक आएगा आपके फेस पे गल के बादे मंद होता है आप इससे अपने फेस पे स्तिमाल कर सकते हैं दो से तीन मेन तक आपज़ का पर बिदमिनी का क्यप सूछ आपके के लिए बहुत ही अच्छा होता है दाग धब्य चाईयों को भी दूर करता है इन दोनों को आप मिक्स कर ले मिक्स करके आप किसी भी इसे जार में आप श्टोर करके इसे रख ले आप एक खपते के लिए बनाना चाहती है तो आप एलोविरा जिल का और विटमिन एका मात्रा बढ़ा सकती है बनाकर आप इसे रख लीजिएगा सुबा भी आप अपने फेस पे दो मिनट इसे लगा कर मसाज करें रात में सोने से पहले आप अपने फेस को साफ कर लीजिएगा उसके बाद जो आपने इस पैक को बनाया है सिमर को बनाया है आप अपने पूरे फेस पे इस्तेमाल करें इस्तेमाल करने की बाद इसे आप अपने पूरे फेस पे रात भर लगे रहने दी जगा सुबा आप वास करें इसे आपके फेस के जो भी दाग धब्बे चाईया हैं और धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएंगी आपको रोजाना लगाना है बीच में आपको गयप नहीं करना है आप इसे अपने बालों पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसे अपने बालों पर नारियल के तेल में विटमीनी का कैपसूल मिला के अपने बालों पर भी आप लगा सकते हैं रात में सोने से पहले लगा ले सुबा वास कर ले से आपके बालों की लंबा सबसे पहले आपके पहुचा सके तो आज के लिए इतना फ्रेंट्स मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में